आज हम लोग शुरू करने वाले हैं class 7 के जो चैप्टर नंबर 4 है बाबर history में, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं। देखिए चैप्टर नंबर 3 तक तो हम लोग पढ़ा चु-, पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ चैप्टर नंबर 4 की अगर बात करें हम तो बहुत ही वीवीआई चैप्टर है, Mugal samrajy के बारे में पढ़ना है। और Mugal samrajy में आपका सबसे पहले जो शब्द आता है वो है बाबर। सर बाबर क्या है, ये बाबर कौन है, ठीक है। तो जैसे कि अगर आप बुक पढ़ेंगे तो आपको वहाँ तो मिल ही जाएगा। हम यहाँ पे शॉर्ट में हैंड रिटन नोट्स बना के रखे हैं ताकि आपको इजी रूप से समझा सकें, इजी वे में और बिल्कुल आसानी भाषा में। आज का हमारा सिर्फ एक ही टॉपिक पर फोकस रहेगा, वो रहेगा बाबर, ओनली ऑन बाबर, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला आता है कि बाबर, babar Kon the? तो भैया Mugal vansh के संस्थापक थे। बाबर कौन थे? यहाँ पर जैसे कि आपको दिखाया गया है, बाबर जो था वो Mugal vansh के संस्थापक थे। मगर मतलब ये हुआ कि Mugal vansh जो था इसकी स्थापना जो था वो बाबर ने किया था। किसने किया था? बाबर ने किया था Mugal vansh की स्थापना। मुगल का अर्थ क्या होता है? तो मुगल का अर्थ होता है बहादुर, लेकिन किस भाषा में? तो मुगल शब्द लैटिन भाषा मोंग से बना है। मुगल शब्द जो है वो लैटिन भाषा मोंग से बना है, जिसका अर्थ होता है बहादुर। क्या होता है? बहादुर। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है कि मुगल किस शब्द से बना है, मुगल लैटिन भाषा के किस शब्द से बना है? तो मोंग से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है? बहादुर होता है। Mugal vansh की स्थापना किसने किया था? बाबर ने किया था। Mugal samrajy की स्थापना किसने किया था? बाबर ने किया था। Mugal vansh की स्थापना जो मुगल कह सकते हैं Mugal samrajy की स्थापना कहाँ हुई थी? तो भारत में हुई थी। अब आगे देखिए हम लोग, यहाँ पर जो सबसे भी वीआई क्वेश्चन पूछा गया वो है कि Mugal vansh की स्थापना कैसे हुई, मतलब Mugal vansh की स्थापना जो है वो भारत में किस प्रकार से हुई, इसकी स्टोरी क्या है, इसकी कहानी क्या है। तो आपको मैं पिछले अध्याय में पढ़ा चुका हूँ क्या ये कि किस प्रकार से जो लड़ाई हुई थी। जैसे कि मान लीजिए लोदी वंश, जो अंतिम शासक था लोदी वंश के, वो था इब्राहिम लोदी। जैसे कि हम यहाँ लिख के रखे हैं, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं हल्का सा, जरा जूम, अच्छा ठीक है, इसको और बड़ा कर देते हैं ना, अब ठीक दिख रहा होगा। थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं।
आगे नुनी जे हलो दतनिया बक्सा पर से कहाँ धैली?
हम्म, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो मैंने कहा कि Mugal vansh की स्थापना कैसे हुई। यहाँ पे सवाल बनता है कि देखिए 1526 ईस्वी में, 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध, ठीक है, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, जिसमें से Mugal vansh के जो संस्थापक थे अर्थात बाबर, ये इस युद्ध में जीत गया था, इस लड़ाई में जीत चुका था, इसीलिए भारत में क्या कर पाया, Mugal vansh की स्थापना कर पाया। अब रही बात किसको हरा के, तो इब्राहिम लोदी को हरा करके ये जीता था। इब्राहिम लोदी कौन थे? तो सिकंदर लोदी का बड़ा बेटा का नाम था इब्राहिम लोदी। किसका बेटा था? सिकंदर लोदी के बड़ा पुत्र का नाम था इब्राहिम लोदी, ठीक है। और इब्राहिम लोदी कौन थे? तो लोदी वंश के अंतिम शासक थे इब्राहिम लोदी। तो जब आपको पता है कि 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच लड़ाई हुई, पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत कहाँ है? तो पानीपत हरियाणा राज्य के है ना, पानीपत एक जगह का नाम है और वहीं पर है पानीपत, मतलब हरियाणा में, ठीक है। तो पानीपत के मैदान में यह लड़ाई हुई थी, ठीक है, उस जगह में हुई थी, इसीलिए इसका नाम भी रखा गया पानीपत लड़ाई नाम दिया गया। तो सिकंदर लोदी के जो बेटा था अर्थात इब्राहिम लोदी, जब ये हार गया तो वहां पर क्या होता है कि Mugal vansh की स्थापना शुरुआत हो जाती है। अब देखते हैं इसकी कहानी क्या है। तो अगर हम इसकी कहानी की बात करें तो इसका वास्तविक नाम जब पूछा जाता है बाबर का क्या है, तो बाबर का वास्तविक नाम या मूल नाम या मेन नाम कहा जाए तो जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। लेकिन इसे हम लोग शॉर्टकट में क्या बोलते हैं, बाबर बोलते हैं, ठीक है, शॉर्टकट में बाबर बोल देते हैं। लेकिन इसका असली नाम क्या है, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था, ठीक है। इसके पिता का नाम क्या था? तो इसके पिता का नाम था, इसके पिता का नाम था उमर शेख मिर्जा, उमर शेख मिर्जा, जो कि तैमूर वंश का शासक था, ठीक है। तैमूर, इसके पिता तैमूर वंश से आते थे और इसकी माता जो थी वो मंगोल वंश से आते थे। तो अर्थात बाबर जो था वो दो वंशों, इससे दो वंशों से मिलकर के बना था, ठीक है, दो वंशों से मिलकर बना था, मतलब सॉरी दो वंशों से मिलकर बना था आपका मुगल, Mugal vansh. Mugal vansh दो वंशों से मिलकर बना था, एक हो गया तैमूर वंश, दूसरा हो गया मंगोल वंश, ठीक है। अब इसके पिता जो उमर शेख मिर्जा थे, कहाँ के थे? तो इसके पिता जो थे ये उज्बेकिस्तान के थे, उज्बेकिस्तान से बिलोंग करते थे। और उज्बेकिस्तान कहाँ है तो आइए आपको हम दिखाते हैं थोड़ा सा बस। अगर ये रहा, आप देखिएगा, अगर आप मैप देखें तो ये आप जो मैप देख रहे हैं ये आपका इंडिया है, भारत हो गया, ये हो गया आपका पाकिस्तान, ये हो गया आपका अफगानिस्तान, और ये जो रेड कलर से दिखाया गया ये है उज्बेकिस्तान। क्या है? उज्बेकिस्तान। तो उज्बेकिस्तान में एक फरगना जगह था और ये फरगना में बिलोंग करते थे, फरगना से बिलोंग करते थे, मतलब फरगाना जो था वो फरगाना के ये शासक थे इसके पिता। जब इसके पिता की मौत हो जाती है, मतलब मर जाते हैं, इसके पिता जब मर जाते हैं, ठीक है, तो उसके बाद जो फरगाना के गद्दी किसको मिलता है, तो मिलता है बाबर को, ठीक है। बाबर को फरगाना की गद्दी मिली और ये किस वर्ष में, तो जब 12 वर्ष की एज था किसका, बाबर का। बाबर का जब एज 12 वर्ष जा रहा था उस समय बाबर के पिता मर जाते हैं और बाबर को फरगाना की गद्दी मिल जाता है संभालने के लिए, ठीक है।
लेकिन हुआ कुछ यूं ही कि एक युद्ध में हारने के बाद, एक लड़ाई होती है किसी राजा से और उस लड़ाई में हारने के बाद फरगाना की गद्दी इसको छोड़नी पड़ जाती है। किसको? तो बाबर को इस गद्दी को छोड़नी पड़ जाती है। अब आगे देखिए क्या कहता है, आगे लिखा है कि जो <clears throat> फिर क्या हुआ, जब इसको गद्दी छोड़ना पड़ गया तो फिर अनेक वर्षों तक भटकने के बाद, मतलब अनेक वर्षों तक ये भटकता रहा, इधर उधर घूमता रहा। बाद में जब भारत पहुंचा, जब ये भारत पहुंचा तो इब्राहिम लोदी को हराकर दिल्ली तथा आगरा को अपने कब्जे में किया। मैंने बताया कि ये जब भारत आया था तो सबसे पहले मतलब किससे लड़ाई किया था? इब्राहिम लोदी से लड़ाई लड़ाई किया था। इब्राहिम लोदी से जो लड़ाई किया इसने, तो आपको पता है कि इस लड़ाई का नाम दिया था पानीपत का प्रथम युद्ध, अर्थात पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था पानीपत, पंजाब के हरियाणा में, ठीक है, हरियाणा में। तो कहने का मतलब जब ये लड़ाई जीता पानीपत का प्रथम युद्ध, तब ये भारत में अपना Mugal vansh की स्थापना कर पाया, ठीक है। अब रही बात क्या है, अब इसके बाद क्या हुआ, मान लीजिए स्थापना तो कर लिया, इसके बाद क्या हुआ, तो इसके बाद एक और लड़ाई इसने जीता जिसका नाम था पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा का युद्ध। पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा का युद्ध होता है राणा सांगा के साथ, जिसमें से राणा सांगा को भी हरा देता है, ठीक है, और इस लड़ाई को भी ये जीत लेता है। इसका हौसला धीरे धीरे और बुलंद होता जा रहा था। फिर क्या हुआ, पंद्रह सौ अट्ठाईस की अगर हम बात करें तो पंद्रह सौ अट्ठाईस में चंदेरी का युद्ध हुआ था। कौन सा लड़ाई हुआ था? चंदेरी का युद्ध हुआ था और इसमें राजपूतों को ये हरा दिया। मतलब कुल मिला के देखा जाए तो पंद्रह सौ छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस ये तीन लड़ाई को ये हरा चुका था। और ये तीन लड़ाई जीतने के बाद इसका हौसला इतना बुलंद हो चुका था कि अब इसे लग रहा था कि हम यहाँ पे बिल्कुल आसानी से शासन कर सकते हैं, ठीक है, और हम बहुत ही स्ट्रांग या मजबूत राजा हैं, ठीक है। अब आगे क्या हुआ, इसने अपनी आत्मकथा तुजुक ये बाबरी, इसने अपनी आत्मकथा मतलब अपने जीवन के बारे में जो कथा है या लिखा है अपने जीवन के बारे में पूरा संपूर्ण जानकारी, उस किताब का नाम है तुजुक ये बाबरी। तुजुक ये बाबरी अगर आप पढ़ेंगे अर्थात बाबरनामा बुक पढ़ेंगे तो आप इसके आत्मकथा के बारे में जानकारी जानेंगे, जान पाएंगे। कहता है तुर्की भाषा में लिखा है। किस भाषा में लिखा गया बाबर, बाबरनामा किस भाषा में लिखा गया? तो तुर्की भाषा में लिखा गया। किस भाषा में लिखा गया? तुर्की भाषा में लिखा गया, ठीक है। अब इसे किसका जन्मदाता माना जाता है? तो इसे मुबियान नामक पद शैली का जन्मदाता माना जाता है। मतलब इस पद शैली के इसे जन्मदाता माना जाता है, क्योंकि इस पद शैली का इन्होंने क्या किया था, एक प्रकार से आविष्कार किया था, एक प्रकार से इन्होंने दिया था, ठीक है। तो आपने देखा क्या, क्या देखा? अब मैं आपको बताता हूँ <clears throat> कि जो बाबर का जो बेटा था, इस अर्थात बाबर का जो बड़ा बेटा, जब बाबर मरता है तो इसका जो बड़ा बेटा है ये हुमायूं गद्दी पर बैठता है, जो कि हम लोग अगले पार्ट में देखने वाले हैं। अर्थात पंद्रह सौ छब्बीस से तीस की अगर बात करें तो चार साल तक ये, चार वर्षों तक ये शासन किया। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि बाबर ने, बाबर का शासनकाल कितने वर्षों तक रहा? तो चार वर्षों तक रहा। कब से कब रहा? तो भैया पंद्रह से छब्बीस से पंद्रह सौ तीस तक रहा, ठीक है।
अब यहाँ पे हमने क्या देखा, अब यहाँ पे अब छोटा सा रिवीजन कर देता हूँ आपको। मैंने यहाँ ये बताया आपको कि सबसे पहले जो Mugal vansh है, Mugal vansh, ये Mugal vansh की स्थापना किया था किसने, तो बाबर ने किया था। मुगल का अर्थ क्या होता है, तो बहादुर होता है। मुगल शब्द किस भाषा, लैटिन भाषा से किससे बना है, तो मोंग से बना है। अब फिर आपने क्या देखा कि जो मुगल था, ठीक है, मुगल अर्थात Mugal vansh का जो संस्थापक बाबर था, इसका मूल नाम, वास्तविक नाम क्या, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। ये अपनी जो साम्राज्य का स्थापना था, Mugal vansh की स्थापना कैसे कर पाया, तो सबसे पहले इसका मेन मुद्दा था कि 1526 में पानीपत की लड़ाई में जीतना और इब्राहिम लोदी को हरा देना, ठीक है। इब्राहिम लोदी कौन था, तो सिकंदर लोदी का बड़ा बेटा था, लोदी वंश का अंतिम शासक भी था इब्राहिम लोदी। अब आइए आगे बढ़ते हैं, तो आपको मिलता है कि इसके पिता का नाम उमर शेख मिर्जा था, ठीक है, जो कि फरगाना का शासक था, राजा था, ठीक है। इसके बाद फरगाना का गद्दी किसको मिलेगा, तो इसी अर्थात बाबर के बेटा को मिलेगा। बाबर का बेटा कौन था, सॉरी बाबर का बेटा बोलते हैं ना, <clears throat> Umar Sheikh Mirza का बेटा अर्थात बाबर को मिलेगा। बाबर की एज उस समय कितना था, तो बारह वर्ष था। कितना था, बारह वर्ष, ठीक है। और उस समय इसको गद्दी मिल गया, फरगाना का राजा बन गया था। लेकिन हुआ कुछ यूं ही, एक लड़ाई में हारने के बाद इसे फरगाना की गद्दी इसको छोड़नी पड़ जाती है। अब अनेक वर्षों तक भटकने के बाद क्या होता है कि ये भारत पहुंचता है और भारत में प्रथम लड़ाई जो था पानीपत का, इस लड़ाई में जीतने के बाद इब्राहिम लोदी को हराने के बाद फाइनली ये दिल्ली और आगरा को अपने कब्जे में कर लेता है। अब <clears throat> आइए हम लोग देखते हैं, इसको एक मैप के थ्रू से समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये आया किधर किधर से। तो आप यहाँ देख लिए कि भैया ये तो भारत है, ठीक है, और ये यहाँ से मान लीजिए ये आपका हो गया उज्बेकिस्तान, और उज्बेकिस्तान से भटकते भटकते हुए ये यहाँ आपके पहुंच गया कहाँ पर, दिल्ली। कहाँ पर पहुंच गया, दिल्ली। और दिल्ली में कौन था, इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी को हराया। इब्राहिम लोदी को हराने के बाद आपने देखा राणा सांगा को हराया, ठीक है, और भी जो चंदेरी का लड़ाई हुआ राजपूतों को हराया। फाइनली उसके बाद ये आगरा और दिल्ली को अपने कब्जा में कर लेता है, ठीक है। अब ये रही बात, थोड़ा सा इसको और अगर डिटेल समझाने की कोशिश करें तो यहाँ पर आपको मिलेगा कि ये आपका है पाकिस्तान, ये अफगानिस्तान, ये है तुर्किस तुर्कमेनिस्तान, और ये हो गया उज्बेकिस्तान, ये हो गया आपका तजाकिस्तान। तो हमें मतलब है ये उज्बेकिस्तान से, और यहीं के शासक था, फरगाना के शासक था हमारे बाबर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान में देखा जाए तो ये आपका रहा फरगाना, ठीक है। तो I hope आपको ये पार्ट वन वीडियो में जो बाबर के बारे में बताया गया, आप class 7 के अकॉर्डिंग के अनुसार, class 7 में के बुक में जो दिया है उसके अनुसार से मैं आपको बताया हूँ, मतलब जितना दिया है उतना ही, चूंकि class 7 के बच्चों के लिए वीडियो बनाया गया है।
जो बच्चे class 7 में पढ़ रहे हैं उसके लिए है ये, ठीक है, ताकि अब आपका बाबर से, ठीक है, बाबर से जितने सारे सवाल हैं वो आपका यहाँ से बन जाएगा बिल्कुल ही आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, ठीक है। तब तक आप इसे होमवर्क के रूप में पढ़ें और इसको स्टडी करें, और इसके बाद जो पार्ट 2 आएगा उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं हुमायूं के बारे में, ठीक है, हुमायूं के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो इसका पार्ट ज़्यादा पार्ट है, जो कि चैप्टर बड़ा है, तो आपको छोटा-छोटा पार्ट बना करके दिया जाएगा, वीडियो रिकॉर्डिंग करके आप इसको वीडियो को देखिएगा। फाइनली इसका एक टेस्ट होगा, उस टेस्ट में आप देखिए देखिएगा कि हम कितना सीख पाए या नहीं सीख पाए, ठीक है। तो I hope आपका चैप्टर भी, सिलेबस भी कंप्लीट होता जा रहा है, और इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, अपना जो कोर्स है वो पूरा कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।